भारत माता की, भारत माता की, जय माई पुरन देवी, बिशरी माई की जय, मैं बक्त प्रणाद और महर्ची मैं ही बाबा की, इस पावन धर्ती को नमन करता हूँ, मौजय समराथ के रूप में, भारत के गवरों को दूर जूर तक फैलाने वाले, समराथ अशोग की, आज जैनती भी है, उनसे प्रणा लेवाले, बड़ी संख्या में लोग, आज भाजपा को, अपना आशिरवात देने आये हैं, एंडिये सरकार के तीसरी पाई को लेकर, पहले से भी ज्यादा उत्सा नजर आ रहा है, आपका योगसा बता रहा है, फिरेकमार, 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 विक्सित भारत के लिए, चार जोन, साथ्यों, आज एंडिये सरकार के लिए, वंचित सोसित वर्ग, हमारी पहली प्रात्विक्ता है, जिसको किसी ने नहीं पूछा, हम उसको पूज रहे हैं, एक समय था, जब केंद्र की सरकारें, बिहार को, पिछड़ा कहकर, पिछ़ा छुड़ा लेती थी, बिहार की सरकारें, सिमानचल को, पिछड़ा कहकर के पलड़ा जाड़ लेती थी, लेकिन हम लें, सिमानचल और पूर्णिया के पूर्ण विकास को, अपना मिशन बनाया है, एंडिये सरकार ने, सिमानचल के भागे को बदलने के लिए, आकांची जीला, और अब आकांची ब्लोग, ऐसी बहुती महत्वा कांची योजना चलाई, आज हमारे पूर्णिया ने, देश में, सबसे बहतर प्रगति करने वाले, आकांची जीलों में, अपनी जगर बनाई है, मैं इसके लिए, पूर्णिया के लोगों को, बहुत बहुत बदाई देता हूँ, साथियों, आपका उच्छा अधूद है, ऐसा उच्छा बहुत कम ही देखने को मिलता है, लेकिन अगर आपका उच्छा, मेरी आवाज पहुंचने ही नहीं देगा, तो फिर इस सभा का फाइदा क्या होगा, तो मेरी बात वहाँ बैठे लोग सुन सके, इसलिए मेरी आपसे प्रार्षना है, कि आपके नारे, आपके उच्छा को थोड़ा नीचे करें से अच्छा होगा, करेंगे मेरी बात को, मेरी बात को मानेंगे, पका मानेंगे, बिहार के लोग इतने बढ़िया है, यहाँ के नवजवान इतने बढ़िया है, कि मेरी हर बात को स्विकार करते हैं, यह मेरा सवभाग्य है, साथियों बिहार और पुर्णिया के पास सामर्थ की कभी कमी नहीं थी हमारे बिहार का किसान भरड़पूर ममक्का उपादन करता है बिहार में जूट और मखाने की खेटी भी खूब होती है पिछले 10 वर्षों में हमने जूट की MSP को बढ़ा कर दो गुना किया है बिहार का 20 प्रतिशत ममकाना अकेले पुर्णिया के किसान भी पैदा करते हैं हमने आपके इस सामर्थ को फोटसान दिया नतीजा ये हुआ कि आपने मखाना के सीड प्रोडक्शन को करीब दो गुना कर दिया आजेंडिये सरकार मखाने को सूपर फूड के रुप में प्रमोट कर रही है मोटे अनाज यानि स्री अन्नकी तो मोधी ने पूरी दुनिया में मार्केटिंग की है आपने जी ट्वेंटी में देखा होगा मोधी ने दुनिया के बड़े बड़े राध्पति प्रदान मंद्री को स्री अन्न मोटा अनाज छिलाया कहा कि हमारे छोटे किसानों की मेहनत है इसमें अम मोटा अनाज गरीब का खाना है अमीरों का खाना बन रहा है इसका फायजा सीजे हमारे किसानों तक पहुंच रहा है मक्य को भी मुनाभे की फ़सल मनाने के लिए हमारी सरकार ने MSP पर ख़रीद बढ़ाई और अब तो मक्य से एसनल भी बनाया जा रहा है देश का पहला पूरे भारत का पहला ग्रीन फिल्ड एथन और प्रांड पूर्णिया में लगाया गया है हमारे नितिस जिले ही इसका उजाटनन किया था साथियों क्रिशी और उद्योग के इन आउसरों को गतिन देने के लिए पूरिया में रेर और रोड के इंफ्राष सक्रिकर भी आतुनिक बनाया जा रहा है कुछ समय पहले ही मैंने कटिहार जोगवाने जेल सेक्शन के बिद्ध्योथी करण लुकार्पन किया था हमारी जरकार सिमांचल में अच्छी सटकों का निर्मान भी करवा रही है और अब तो वो दिन धूर नहीं जब पुर्णिया में हवाई जहाज भी उत्रेगे हमारी सरकार सिमान्चल में बंदे भारत, नमो भारत जैसी टेनों के जलिए कनेक्टिविटी बढ़ाने और बैतर स्वासपस विदाओं के लिए भी काम करेंगी साथियों, मोदी के लिए आपके सपने ही मोदी का संकल्प है इसलिए गाओं, गरीब, दलीद, बंजीद, दस सकों से, जीन समस्याओं से जूज रहे थे मोदी ने दस साल में उनका समाधान दिया है देश के पचीस करोड गरीवी से भार तब आये जब हमने दिन रात उनके लिए मैनत की देश के चार करोड गरीवों को पी-एम आवा तब बिला जहाँ आपने मोदी को सेवा करने का आशिरवा दिया देश के पचास करोड से जयादा दलीतों वंचीतों गरीवों का बैंक में खाता तब भुला जब आपने मोदी को आशिरवा देशर करके सेवा करने का मोदी दिया करोड़ों माताओं बैनों को चुले के दुए से मुक्ति तम भी जब मोदी ने उचुवला सिलिंडर देकर उनकी सूद देश के 11 करोड परिवारों तक पहली बार पाइप से पानी तब पहुचा जब मोदी हैं हर गर जल को अपना मिशन बढ़ाया आज 11 करोड छोटे किसानों के खातों में किसान सम्मान इजिवी एंडिये सरकार ही भेज रही है कि योजनाओं का बहुत प्रणाप हमारे तत्तमा समाच महलदार समाच आर्शिव समाच के मेरे परिजनों को भी हुआ है लेकिन साथ्यों मोदी इतने से संतूस नहीं है जो काम हुआ है न वो तो ट्रेलर है ट्रेलर अभी हमें पूर्णिया को सिमाचल को बिहार को और पोरे हिंदुस्तान को बहुत आगे लेकर जाना है कई बार लोग पूते हैं कि मोदी के लिए समाच के आखरी पायजान पर कड़ा व्यक्ती हमारा गलीद पिछड़ा आजिवासी ये इनिनी प्राविक्ता क्यों है ये समाच मोदी की प्राविक्ता इसलिए है क्योंकि यही समाच सबसे जादा गड़ीवी से प्रावित है और मोदी गड़ीवी से ही निकल कर आपके बीच आया है मोदी के उपर अपने इस समाच का बाबा साब का और उनके सम्विधान का बहुत बड़ा कर्ज है इसलिए हमाई सरकार ने सम्विधान को एक स्रद्धा का स्थान मिले सम्विधान को आस्था का स्थान मिले सम्विधान के प्रति देश का प्रतिक व्यक्ति समर्बित हो सम्विधान की भावना को हर देश वासी तक पुर्टाने के लिए लगातार काम किया है हमारी ही सरकार ने देश में सम्विधान दिवस मनाने की शुरुवात की आज बावा साथ के सम्विधान को सेलिब्रेट करने के लिए बच्तों के स्कूलों से लेकर सुप्रिम कौर्ड और समसत्तक में कारिकम किये जाते हैं और ये वर्थ तो बहुत विशेष हैं इस साल सम्विधान के 55 वर्ष की शुरुवात हो रही है जैसे हमने आज जाजी के 55 वर्ष पर आजाजी का अमरुत महोस मनाया इसी तरह इस वर्ष हमें सम्विधान के 75 वर्ष का परवम मनाना है हमने त Ay loi किया है हम देश की कोने कोने में बाबा साब के समयधान की भावनाव को लेकर जायेंगे देश की युवापूणी को देश की गवरोम साली समयधान के निर्मार की प्रक्डिया उसके ध्याए उसका महत्व बताएंगे लेकिन दूसरी तरफ वो लोग है जिनोंने आपात काल में संभीधान को रद करने, संभीधान को बंदग बनाने और संभीधान को तोड़ने मरोडने का काम किया था हमें याद रखना है जो लोग सत्तावर सरकार को एक परिवार की मुठी में रखना चाहते हैं, संभीधान उनकी आँखों में हमेशा खटकता है इसलिए अब ये लोग संभीधाने की ववस्ता से हुए चुनाव के नतीजों को अस्विकार करने की दमकी देने रखे हैं लेकिन इनके मनसुवे काम्याब न हो, संभीधान दलीत पिछडा आदिवासी की ताकत बना रहे इसके लिए हमें एक जूट होकर साथ खड़े रहना है साथियों, अगले पांच वर्सों के कामकाईद के लिए बीजेपी ने अपना संकल्प पत्र जारी किया है इस संकल्प पत्र में मोदी ने गारंटी दी है देद के सभी ज़र्वत बंदों को आगे भी फ्री राशन मुक्त राशन मिलता रहेगा मोदी ने गारंटी दी है गरीब, दलीब, बंचित के कल्यान से जुड़ी योजनाओं को हम हर जरुरत मन तक लेकर जाएंगे हमारी सरकार तीन करोड नए पक्के घर बनाएगी देश में सतर सांसे अधिक उम्रके सभी बुजुर्गों को मुक्त इलाज की जिम्मेदारी भी सरकार उठाएगी आप अपने परिवार में अपने भुजुर्गों को कह दीजिए अब वो बिमारी को छुपाएं नहीं अगर कोई तकलिफ है तो मोदी बैठा है ये मोदी की गारंटी है साथ्यों पिछले दस वरसों में एंडिये सरकार ने वो काम किये हैं जीने पहले असंभव भाने जाते से आज हर कोई कह रहा है बड़े कामों का दम सिर्फ भाजपा के पास है एंडिये के पास है आपको याद होगा पहले अरोस पड़ोस के देश यहां हमला करके चले जाते से सीमा पर हमारे जवानों की आए दिन सहादत होती थी आप लोगों को दुख के साथ ही गुशा भी आता था आपका मन करता था ना कि इने घर में गुश कर मारो मोजी ने आपकी इशाद का पालन गया और इसका नतीजा क्या हुआ जो देश हमें आखे दिखाता था वो कटोरा लेकर ये भटक रहा है साथियों दसकों से देश में लोग मांग कर रहे थे कि कश्वीर में अलग जिन्डा अलग समिजान नहीं चलना चाहिए जो लोग दिन रात समिजान के नाम पर हमको गालिया देते हैं न इतने दसकों तक उन्होंने राज किया आजादी के बाद उनके हाथ में सत्ता आई अब तक आई लेकिन उनमें हिम्मत नहीं थी कि बाबा साब आम बेड़ करके सम्वीदान को जम्मू केश्मिर में लागू कर पाएं बाबा साब का सम्वीदान वहां लागू नहीं होता था यह मोदी है जो सम्वीदान को समर्पित है आज जम्मू कश्मिर में भी आन बान शान के साथ हमारा सम्वीदान लागू हो गया कश्मीर से आपकी इच्छाथी 370 हटनी चाहिए तो यह गमन्डिया गडवन्दर वारे क्या कहते थे यह कहते थे कि 370 हटी तो कश्मिर में आग लग जाएगी आज आर्टिकल 370 का दे एंड हो चुका है अगर कश्मिर में नहीं भारत को बाटने वारों के मन्सूबों में जलन हो रही है आग लगी है साथ्यों कल राम नवमी का पवित्र त्योहार भी है ये लोग राम मंदिर के लिए भी यही कहते थे बोड़ते थे कि राम मंदिर बना तो देश में आग लग जाएगी आज हमारा राम मंदिर पूरी दुनिया में भारत का गवरों बड़ा रहा है अब कुंठा में गिरे ये कॉंग्रेस के लोग गमंडिया गडबंदन के लोग राम मंदिर का अप्मान कर रहे है गमंडिया गडबंदन ने तो सनातन को मिटाने की कसम खा रही है 26 अप्रिल को आपका वोट इन्हें बताएगा कि सनातन मिटता है या यह लोग रहते हैं साथ्यों हमारा सिमांचल बिहार का एक संबेजन सिल इलाका है बोट बैंक की राजरीदी करने वालों ने पूर्णिया और सिमांचल को अवैद गुस्पेट का ठिकाना बना कर यहां की सुरक्षा को दाउं पर लगाया है इसका सिकार हमारे दलीद वंचीत पिछडे और गरीब को होना पड़ा है हमारे दलीद भाईयों के गरों तक को जलाया गया लेकिन मैं आपको आश्वा संदेना चाता हूँ देश की सुरक्षा के खिलवाड करने वाला हर तत्व सरकार की नजर में है चार जुन का परड़ाम इसी सिमानचल की सुरक्षा ताय करेगा और जो लोग राजनितिक फायदे के लिए CAE का विरोग करें वो भी एक बाद जरूर जान ले ये मोदी है ये न डरने वाला है और ना ही जुकने वाला है साथियों आपने वो दोर भी देखा है जब बिहार में जंगल राज था उस समय बिहार के इस इलाके में महा जंगल राज हुआ करता था हिंसा अराजकता अफराण और प्रस्टाचार का यहां उद्योग चलता था नितिज जी के नेत्रत्में हमने बहुत मुश्किल से उस दौर को बदला है लेकिन आज एक बार फिर जंगल राज और महा जंगल राज वारे लोग उस दौर की बापस ही चाहते हैं इनका एक ही एजंडा है ब्रस्टाचार और लूट हमारे पूर्णिया में कहते हैं ना हर बहाई से खर खाए बक्री खाए अचार भाव ये महनद गरिब जनता करें और मलाई ये आरदेडी वाले लूटें मोदी के रहतें ये मुम्किन नहीं है इसलिए सब ब्रस्टाचारी के लूट के ठीकाने बचाने के लिए वह अब एक हो रहे हैं मैं कहता हूँ ब्रस्टाचार हटाओ ये कहते हैं ब्रस्टाचारी बचाओ मैं आपको एक गारंटी देता हूँ अगले पांच साल प्रस्टाचार के खिलाब और बड़ी कारवाईयों के पांच साल मान के चलिए साथियों पुर्णिया से एंडिय उमिद्वार श्री संतोष कुमार्दी संतोष कुमार्दी और कटिहार से दुलाल चंद्रक गोश्वामी जी ये हमारे प्रत्यासी है 26 अप्रिल को आपको इसी उत्सा के सार इने वोट करना है पुर्णिया और कटियार जे जीत का रिकॉर्ड बनाना चाहिए बनाओगे गर गर जाओगे पोलिंग मुझ जीतोगे हर पोलिंग मुझ जीतना है जीतोगे अच्चा मेरा एक और काम करोगे करोगे क्या ये मेरा काम है करोगे देखे यहां से जाने के बाद गर गर जाइए और जाकर के समसो कहिए कि हमारे मोदी जी आए थे उन्होंने आपको प्रनाम कहा है मेरा प्रनाम पहुँचा दोगे देखे मेरा प्रनाम पहुँचेगा तो इस सभी परिवार के लोग मुझे आचिदवाद देंगे और जब परिवार के बुजुर्गों का आचिदवाद मिलता है न तो नई उर्जा मिलती है नई शक्ती मिलती है और मैं उसके लिए दोड़ता रहूंगा आपके लिए दोड़ता रहूंगा और पहले ही मैंने कहा था मेरा पल पल आपके नाम मेरा पल पल देश के नाम और इसलिए मेरा संकल्प है 24 by 7 24 by 7 और 2047 विक्सित भारत के संकल्प को पूरा करने के लिए 24 by 7 हर पल आपका मेरे साथ बोलिए भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद कर दो